Assalamulaikum friends, hopesooo आप सब खैरियत से होंगे and welcome back to my kitchen. आज एक और बहुत ही आसान और बहुत ही डिफरेंट रेसिपी के साथ फिर से हाज़िर। तो आज मैं बनाऊंगी cheesefilledchickenstickscreps, जो कि बिल्कुल ही दो तीन इंग्रेडिएंट्स के साथ आप घर पे वेरी इजीली बना सकते हो। तो यहाँ मैंने सबसे पहले ले ली है चिकन चेस्ट और इसको मैंने दो हिस्सों में इस तरह से कट कर लिया है सेंटर से। उसके बाद आप लोगों ने ले लेनी है प्लास्टिक शीट, क्योंकि जब आ, हमने चिकन को थोड़ा सा फ्लैट करना है तो जब ऐसे ही विदाउट शीट इसको फ्लैट करेंगे, जो हैमर्स होते हैं किचन टूल्स के, तो हमारा चिकन चिपकेगा इधर उधर, उसके पीसेस होंगे तो वो नहीं सही रहता है। तो इस तरह से डबल शीट करके उसके ऊपर आपने हैमर से इसको अच्छे से थिन फ्लैट करना है बोथ साइड से। तो ये आप लोग सेम जिस तरह से वीडियो में प्रोसेस हो, जो जो इंग्रेडिएंट्स हो वो ही यूज़ करने हैं और एज इट इज़ सेम जैसे मैं कर रही हूँ आप लोग भी वैसे ही कीजिएगा। तो ये हो गया फ्लैट तकरीबन, इसको थोड़ा सा और कर लेंगे। फ्लैट करने से ये होगा जब हम चीज़ के साथ इसको रोल अप करेंगे तो ये खुलेगा नहीं, सही से फ्लैट रहेगा और इसका बड़ा प्यारा सा रोल बन जाएगा। और सेकंड चीज़, जब आप फ्राई करने लगोगे तब भी ये वेरी इजीली कुक हो जाएगा। तो ये फ्लैट हो चुका है। अब हम इसको ले आएंगे बिल्कुल अपने टॉप ऑफ दी शीट पे, इस तरह से। बाकी शीट आप पीछे छोड़ दोगे और अब आप इसको शीट से उठा लो, क्योंकि अभी हमने इस पर मसाले वगैरह डालने हैं। शीट के साथ मसाले डालेंगे तो शीट सारी ख़राब हो जाएगी। थोड़ी सी सोया सॉस डालेंगे, थोड़ा सा विनेगर ऐड करेंगे और साथ ही इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ पेपरिका का पाउडर और नमक। आप चाहें तो काली मिर्च, ब्लैक पेपर और सॉल्ट भी ऐड कर सकते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस पे है कि आप उसको ब्लैक पेपर के साथ ट्राई करना चाह रहे हो या फिर पेपरिका का पाउडर के साथ ट्राई करोगे। अगर आपके पास वैसे पेपरिका का पाउडर नहीं है तो भी कोई इशू नहीं है, आप इसके अंदर रेड मिर्च भी ऐड कर सकते हो। ठीक है, अब इस तरह से हमने इसको कर लिया और टॉप ऑफ दी शीट पे हमने इसको रख दिया है। अब हमें क्या चाहिए है, mozzarella स्टिक्स दो, मतलब जो चीज़ स्टिक्स होती है ना, मैंने ये पैकेट वाली ली है जिसमें स्लाइसेस हुए होते हैं, तो ये आसान रहता है। अगर आप क्रश करने वाली लो तो वो भी ओके है। अब जितना आपको सूटेबल लगे, जितना आप चीज़ी चाह रहे हो, जैसा कि मैं ऐसे चीज़ चाह रही हूँ, तो अभी ये सही तरह से रोल नहीं हो रही, तो आप इस तरह से इस रोल को बंद करो, दिस वन, क्योंकि फ़्लैट ही है ना चिकन, तो शेप आपको पता है ख़राब हो सकती है। तो जिस तरह से ये परफेक्ट रोल अप हो सके, इस तरह इस तरह इस तरह, तो आपने इसको रोल करके बना लेना है। ठीक है, सारा रोल हमने कर दिया है। साइड से आपने इसको पकड़ना है, अच्छे से घुमाना है। जिस तरह से हम वो नहीं बनाते हैं, हॉट डॉग्स बनाते हैं होममेड, उसके अंदर भी ऐसे ही होता है। या फिर हम जो इमली टॉफ़ीज़ वगैरह ट्राई करते हैं, तो आपने इसको अच्छा स्ट्रांगली रोल अप करके देन इसको बंद करके रख देना है, ठीक है। अब हमारा एक रोल रेडी है और अब हम तैयार करते हैं सेम प्रोसेस के साथ अपना दूसरा रोल, ठीक है। यहाँ आप चाहें तो जो मज़ीद चीज़ों की तरफ आते हैं, आप चाहें तो चीज़ चेंज भी कर सकते हैं, बर्गर चीज़ भी ऐड कर सकते हैं, पिज़्ज़ा चीज़ भी ऐड कर सकते हैं, चेडर चीज़ भी ऐड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। mozzarella चीज़ मैं ऐड कर रही हूँ, तो ऐसा नहीं है कि आप लोगों के पास अगर mozzarella चीज़ नहीं है तो हम इसको नहीं बना सकते, कोई भी चीज़ हो तो वेरी इजीली हम इसको बना सकते हैं। चिकन हमने दोबारा से फ्लैट कर लेना है और और वो अगर आप लोगों के पास स्लाइसेस हुआ चिकन है वो भी ओके है, लेकिन अक्सर स्लाइसेस भी आपको पता है कहीं ना कहीं से थोड़े से मोटे कट हो जाते हैं, बाज़ार से भी लें वो जो पसंदे टाइप होते हैं, तो उसको भी आप कोशिश करें थोड़ा सा फ्लैट कर लें क्योंकि कुक करने में आसानी होगी। और जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया, फ्लेवर आप लोग चेंज कर सकते हैं, वाइट मिर्च पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, ब्लैक मिर्च पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं और पेपरिका का पाउडर भी और रेड मिर्च पाउडर भी। तो आपकी अपनी चॉइस पे, आपके फ्लेवर पे है कि आप कैसा चाह रहे हैं। तो उसको भी आप again top of the sheet के ऊपर रख के देन आप इसके अंदर चीज़ ऐड करेंगे और चीज़ ऐड कर देने के बाद आप इसको वापस रोल अप करके रख देंगे। रोल अप करने के बाद ना एटलीस्ट आपने इसको ट्वेंटी मिनट्स के लिए फ्रीज़र में रख देना है, बस ट्वेंटी मिनट्स के लिए। ये जम जमाना नहीं है हमने, ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स के लिए आप इसको जस्ट फ्रीज़र में रखें क्योंकि ये सेटल डाउन हो जाए। क्योंकि इस तरह से अगर हम मैं इसकी कोटिंग करूँगी तो नहीं होगी, स्लिप होगा, खुलेगा, तो आपने इस वजह से इसको फ्रीज़र में रख देना है। ये दोनों रोल्स मेरे रेडी हो गए हैं और बिलीव मी ये बहुत मज़े की रेसिपी बनती है, इसको ट्राई लाजमी कीजिएगा। अब है कोटिंग का टाइम। दो अंडे मैंने फेंट लिए हैं और मैंने मैदा ले लिया है थोड़ा सा और मैंने ब्रेड क्रम्स ले लिए हैं। अब हम इस शीट में से इस रोल को बाहर निकाल लेंगे। तो फ्रीज़ करने का फ़ायदा ये था कि अब ये रोल की फॉर्म में रहेगा, खुलेगा नहीं और हमारी कोटिंग बहुत अच्छे से हो जाएगी। ज़्यादा फ्रीज़ नहीं करेंगे क्योंकि इस तरह से जब हम कोटिंग करके फ्राई करेंगे तो वो जल जाएगा और अंदर से तो वो पकेगा नहीं, तो ज़्यादा आप लोगों ने बिल्कुल भी फ्रीज़ नहीं करना है। अब चलते हैं कोटिंग की तरफ। जैसा कि एज़ यूजुअल हमेशा से कोटिंग ऐसे ही होती है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपका मैदे का मैदे का सॉरी वाइट फ्लोर का प्रोसेस होता है। देन आप इसको रोल अप करते हो अंडे में से, कबाब नगेट्स वट एवर पैटी जिंगर कुछ बना रहे हो हम। और उसके बाद फाइनली आप इसको ब्रेड क्रम्स में से कोट करके फ्राई कर देते हो डीप फ्राई ऑयल में। तो इसको भी हम ऐसे ही करेंगे और आपको पता ही है जब हम ब्रेड क्रम्स में कोई भी चीज़ फ्राई कर रहे होते हैं तो उसकी जो फ्लेम होती है हमने वो लो टू मीडियम रखनी होती है या जस्ट मीडियम पे रखनी होती है, हाई नहीं रखनी होती है। हाई रखने की वजह से ब्रेड क्रम्स पहले ही जल जाते हैं और जो अंदर से हमारा मटेरियल होता है वो हल्का कच्चा रह जाता है। तो एहतियात से फ्राई कीजिएगा, कोटिंग कर लें। यहाँ तकरीबन सेकंड के भी कोटिंग रेडी है, तो इसको हम फ्राई कर लेंगे। बहुत ही मज़े का चीज़ ब्लास्ट रोल्स रेडी होते हैं ये आप लोग के सामने है, मज़ीद किसी इंग्रेडिएंट की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही यमी बनते हैं ये। इनको ना ज़्यादा लाइट डिश कह सकते हैं ना ज़्यादा हैवी होते हैं, लेकिन बहुत मज़े के स्नैक्स रेडी होते हैं। पार्टी स्नैक्स के लिए बेस्ट रेसिपी है ये। तो जब आप लोग ट्राई करें तो मुझे अपना रिव्यू लाजमी दीजिएगा, क्योंकि मेरा तो बहुत बेस्ट रहा था रिव्यू जो कि मैंने आपके साथ शेयर भी कर लिया है। तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं कि मैंने लो टू मीडियम फ्लेम को रखा हुआ है, मैंने फ्लेम बिल्कुल हाई नहीं रखी हुई है। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। इसको पहले फोर टू फाइव मिनट्स देंगे एक साइड पे और then four to five minutes देंगे दूसरी साइड पे। हल्का सा हिला लें क्योंकि ऊपर वाली कोटिंग भी ज़रा ऑयल में फ्राई हो जाए और देन हम इसको टर्न दे देंगे। ज़्यादा चम्मच मत हिलाइएगा या ज़्यादा स्पून के साथ ज़ोर आजमाई मत कीजिएगा, क्योंकि हमने इसके अंदर कोई टूथपिक कोई चीज़ यूज़ नहीं की है। इसकी अपनी चीज़ के साथ ग्रिप है जिसकी वजह से ये रोल जुड़ा रहेगा। लेकिन अगर हम ज़्यादा कहते हैं ना कि बार बार चम्मच लगाएंगे, पुश करेंगे, फ्राई हो गया नहीं हुआ तो टूट सकता है, ख़राब हो सकता है। एटलीस्ट आपने इसको फ्राई करते हुए six to seven minutes both side को देने हैं। पहले इधर वाली साइड को, देन उधर वाली साइड को हल्का सा टर्न दे के फिर से पकाएंगे। और जैसा कि हल्का सा चीज़ भी मेल्ट होगा ऑयल में, क्योंकि आपको पता है चीज़ मेल्ट होके ऑब्वियसली बाहर ही आती है और ये बनेंगे भी फ्राई होके ही। तो आप इसकी लुक देख सकते हैं। Cheese filled chicken breast rolls ready हैं, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के ये बनते हैं। तो यहाँ आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, दिस वन। और जो इसकी कोटिंग उतर रही है वो जस्ट इसलिए है कि मैंने आप लोग को पुश करके दिखाया है अंदर से जो चीज़ है वो कितने मज़े का लग रहा है। तो अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपना बहुत ज़्यादा प्यार दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली हर नई वीडियो मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़।